Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी REPRODUCTION in bacteria। ये टॉपिक बहुत ही इजी है प्लस बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसका हर एक जो REPRODUCTION का टाइप है ना उसमें फिगर है। अगर ये आपका लॉन्ग में पूछेगा तो बहुत ही अच्छा टॉपिक है लिखने के लिए, क्योंकि जिस लॉन्ग टॉपिक में फिगर होगा ना, अगर उसको आप बनाइएगा तो उसमें क्या होता है, मार्क्स बहुत अच्छा मिलता है। तो क्या होता है reproduction in bacteria। First introduction, bacteria are microscopic unicellular prokaryotic organism. Bacteria जो होता है एक तरह का बहुत ही सूक्ष्म और यूनिसेलुलर, मतलब उसका जो बॉडी होता है वो एक ही सेल का बना हुआ होता है। और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, मतलब एक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म उसको बोलते हैं ना जिसका सेल जो होता है, प्रोकैरियोट का जो सेल होता है ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है ना जिसमें न्यूक्लियस, उसके सेल के अंदर न्यूक्लियस और अदर ऑर्गेनिज्म जो रहता है उसका कमी होता है। The study of bacteria is called bacteriology. Bacteria की स्टडी करने को बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। Ehrenberg establish the genus Bacterium. Bacterium genus को सबसे पहले इरनबर्ग ने खोजा था 1829 में। Bacteria are present everywhere in the water, in the soil, in the air, on our body and in our body. Bacteria हर जगह मौजूद होता है क्योंकि सूक्ष्म जीव है, है ना। इसका कहते हैं ये हर जगह मौजूद होता है। एक तरह का पानी मतलब होता है ना, पानी में होता है, मिट्टी में होता है, हवा में होता है, इतना कि हमारे बॉडी में भी होता है। Example E coli, lactobacillus, streptococcus. Bacteria कौन कौन था? ई कोलाई, लैक्टोबैसिलस, स्ट्रेप्टोकोकस, और भी bacteria होता है, बस आप ये तीन लिख दीजिएगा। स्ट्रक्चर ऑफ bacteria, bacteria का स्ट्रक्चर कैसा होता है? Bacteria are unicellular microscopic prokaryotic organism lacking chlorophyll. क्या होता है? Bacteria एक तरह का यूनिसेलुलर माइक्रोस्कोपिक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें क्लोरोफिल का कमी होता है। The bacteria are either spherical, rod shape और स्पाइरल और कर्व्ड। Bacteria का जो शेप होगा वो स्फेरिकल भी हो सकता है, रॉड शेप में भी हो सकता है, या फिर स्पाइरल या फिर कर्व भी होता है। यहाँ पे एक फिगर ड्रॉ करना था लेकिन वो फिगर इस पीडीएफ में है नहीं, आपको मैं कम्युनिटी में दे दूंगी, वहाँ से देख लीजिएगा। REPRODUCTION in bacteria, bacteria में जनन कैसे होता है? The bacteria growth and reproduction are the simultaneous phenomena. Bacteria में जो होता है ग्रोथ और REPRODUCTION जो होता है एक तरह का एक ही तरह का घटना होता है। मतलब बोल सकते हैं कि bacteria में ग्रोथ और REPRODUCTION एक साथ होने वाला प्रोसेस है। Here the growth means the increase in the size of the population of a bacteria. यहाँ पे ग्रोथ का मतलब होता है ना कि उसके बैक्टीरियम के पॉपुलेशन में इंक्रीज होना या फिर पॉपुलेशन में उसका वृद्धि होना। The growth therefore is product of reproduction. Growth क्या होता है तो REPRODUCTION का प्रोडक्ट होता है। Bacteria reproduce mainly by asexual method there. Bacteria जो होता है मेनली एसेक्सुअल मेथड द्वारा ये reproduce होता है, मतलब अपना जो संतति है वो जो होता है वो एसेक्सुअल मेथड द्वारा होता है। जैसे इसमें पांच मेथड है, binary fission, budding, fragmentation, endospore formation and conidiospore. पहला बाइनरी फिजन, इसमें क्या होगा, तो most of the bacteria reproduce by transverse binary fission. ज़्यादातर bacteria जो होता है वो reproduce होता है किसके द्वारा? तो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन के द्वारा ये अपना अपने ही जैसा एक तरह का मतलब जैसे बोलते हैं यंग वंस प्रोड्यूस करता है। A single bacterial cell divides into two cell by the formation of a transverse septum. एक single bacteria सेल जो होता है वो अपना वो सेल क्या होता है वो डिवाइड करके क्या होता है दो भाग बट के ट्रांसवर्स सेप्टम का फॉर्मेशन करता है। Each time a cell divide and form a new generation of two cell. हर क्या होता है कभी कभी क्या होता है सेल डिवाइड करके एक न्यू जनरेशन के लिए दो सेल का फॉर्मेशन करता है। Each cell of the new generation is capable for further division by fission. उसके बाद हर एक सेल जो होता है एक जनरेशन में क्या होता है वो कैपेबल होता है, वो सक्षम होता है एक होता है डिवीजन करने के लिए फिजन के द्वारा। Each generation has twice the number of cell as the breeding generation. यहाँ पे बोला जा रहा है कि प्रत्येक पीढ़ी में जो है पिछली पीढ़ी की तुलना में सेल की संख्या दोगुनी होती है। जैसे एक सेल से दो सेल बनेगा, है ना, एक सेल डिवाइड होकर दो सेल बनाएगा, तो वो जो डिवाइड होकर दो सेल बना, फिर वो दोनों सेल जब डिवाइड करेगा दो दो करके, तो वन, वन से टू बनेगा, टू से फोर बनेगा, फोर से एट बनेगा। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि जो प्रत्येक जो जनरेशन होगा ना उसमें पिछला पीढ़ी से पिछला जनरेशन की तुलना में सेल का संख्या जो होगा वो दोगुना होगा। यहाँ पे आपको एक फिगर ड्रॉ करना है, ये फिगर आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है। जैसे यहाँ पे डीएनए मटेरियल को दिखाएगा, न्यूक्लियर मटेरियल को, उसके बाद वो डिवीजन करके cell wall division करेगा, उसके बाद कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, उसके बाद दो सेल में डिवाइड होगा, डॉटर टू डॉटर सेल में डिवाइड होगा। ये पूरा आपको फिगर आपको बनाना होगा बाइनरी फिजन में। दूसरा प्रोसेस है बडिंग। The genera क्या होता है, genera Pasteuria, Blastobacter, Slabberia etc are the generally known as budding bacteria. ये जो जेनेरा जो है पास्चुरिया, ब्लास्टोबैक्टर, स्लेबेरिया, ये सबको बडिंग bacteria के नाम से जाना जाता है। Budding involves development of small bud at one end of the cell. This enlarges and eventually develop into a new cell. इसमें बोला जा रहा है कि बडिंग में क्या होता है, सेल के एक छोर पर एक छोटा सा उभार जिसको स्मॉल बड बोला बोल सकते हैं, उसका एक तरह से डेवलपमेंट शुरू होता है और जो बड़ा हो, हो जाता है और एक लास्ट में एक नए सेल में विकसित हो जाता है। The new cell cuts off from the parent and grow as a new individual. वो जो न्यू सेल है वो कट करके क्या होता है, पेरेंट सेल से कट होके एक नए इंडिविजुअल के रूप में वो ग्रो होता है। This type of budding has been observe in Rhodopseudomonas acidophila, नाम बहुत ही बड़ा है।
इस तरीके का जो बडिंग है ये देखने को मिलता है रोडोसीडोमोनास एसिडोफिला में। फिर यहाँ पे आपको एक फिगर ड्रॉ करना है, ये फिगर आपको यहाँ पे बना देना है। बडिंग का जितना भी आप पॉइंट वाइज लिख दीजिएगा, उसके बाद ये फिगर आप ड्रॉ बना दीजिएगा, उसके बाद नीचे लिख दीजिएगा बडिंग इन bacteria. उसके बाद तीसरा एसेक्सुअल मेथड है fragmentation. Bacterial genera such as Saprospira, Vitreoscilla, Simonsiella are filamentous in nature. जो बैक्टीरियल जेनेरा जैसे कि सेप्रोसिला, विट्रियोसिला, सिमोनसिला जो होते हैं वो एक तरह का फिलामेंटस नेचर में पाए जाते हैं। They are usually reproduce by fragmentation of filament. ये जो अपना ये रिप्रोड्यूस करते हैं फ्रेगमेंटेशन के द्वारा, मतलब फिलामेंट के फ्रेगमेंटेशन के द्वारा ये रिप्रोड्यूस करते हैं। In the first their genera and the in the first three genera reproduction occur by random fragmentation of the filament. ये जो तीन जेनेरा जो होते हैं ना वो REPRODUCTION अगर करते हैं तो सच, मतलब एक तरह से बोल सकते हैं अचानक होने वाले फ्रेगमेंटेशन ये से ये REPRODUCTION करते हैं। In Leucothrix it occur by a it occur by the breaking of a ovoid cell in the filament. जो ल्यूकोथ्रिक्स जो है एक तरह का bacteria बोल सकते हैं, उसमें क्या होता है ना, उसमें उसका जो फिलामेंट में जो होता है एक तरह का ब्रेकिंग होता है अवॉइड सेल का, अवॉइड सेल का एक तरह का ब्रेकिंग होता है। As a result short filament are fixed, they grow into filament. उसमें क्या होता है जो शॉर्ट फिलामेंट्स जो होते हैं वो फिक्स्ड हो जाते हैं और वो ग्रो हो जाते हैं फिलामेंट्स के रूप में। उसके बाद का प्रोसेस है endospore formation. Endospore formation of bodies produced within the cell. Endospore endospore formation जो होता है उसका बॉडी के अंदर, मतलब एक तरह से बोल सकते हैं सेल के अंदर ही उसका प्रोडक्शन होता है। During unfavourable condition the nuclear duplicates and protoplast secrete a thick wall around the nuclear. The thick walled structure is called endospore. क्या होता है एक तरह का सही कंडीशन जब नहीं पाता है bacteria तो उसका जो न्यूक्लियर जो होता है वो डुप्लीकेट्स होता है और एक तरह का प्रोटोप्लास्ट जो होता है वो सिक्रेट करता है बहुत ही थिक लाइनिंग का, थिक लाइनिंग वाल एक तरह से न्यूक्लिएट के चारों ओर वो सिक्रेट करता है। उस थिक वाल्ड स्ट्रक्चर को इंडोस्पोर कहा जाता है। During favourable condition it grow into a new bacteria. उसके बाद जब फेवरेबल कंडीशन मिलता है, जैसे कि उसको सही टेम्परेचर मिलता है, मतलब एक तरह से सही वातावरण जब मिलता है, तो वो एक ग्रो, वो ग्रो कर जाता है एक नए बैक्टीरियम में। They are more resistance to unfavourable environment condition such as heat, cold, desiccation, osmosis and chemical than the vegetative cell. Example Bacillus and Clostridium. क्या होता है ना कि एक तरह से जब बोल सकते हैं कि अनुकूल जब होता है ना, एक तरह से फेवरेबल कंडीशन जब मिलता है तो एक नए जीवाणु में विकसित होता है, जो कि एक तरह से बोल सकते हैं वो जैसे प्लांट कोशिकाओं जैसे वनस्पति कोशिकाओं की तुलना में प्रतिकूल जो होता है पर्यावरण परिस्थिति जैसे गर्मी, ठंड, सुखाना, प्रसारण, ये सब में एक तरह से बहुत ही ज़्यादा अधिक रेजिस्टेंस में ये मतलब मौजूद होता है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल है बेसिलस और एक तरह का कोलेस्ट्रीडियम। यहाँ पर भी आपको एक फिगर ड्रॉ करना है, ये फिगर आपको यहाँ पे बना देना है कि कैसे फ्रेगमेंटेशन में एक तरह से इंडोस्पर, इंडोस्पर फॉर्मेशन में कैसे नए रिप्रोड्यू मतलब नए बैक्टीरियम का REPRODUCTION होता है। नीचे लिख दीजिएगा बैक्टीरियम इंडोस्पर फॉर्मेशन। उसके बाद लास्ट प्रोसेस है conidiospores. Streptomyces like organisms produce many spores by developing cross wall at the hyphae tips. Each spore gives rise to a new bacterium. इस तरह के प्रोसेस में जो होता है स्ट्रेप्टोमिस जैसे ऑर्गेनिज्म जैसे क्रॉस वाल को विकसित करके कई स्पोर पैदा करते हैं हाइफी टिप्स में, और हर एक स्पोर जो होता है नया बैक्टीरियम को जन्म देता है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक फिगर ड्रॉ कर देना है। इसमें बताया गया है कि कैसे कार्ड कॉनिडियोस्पोर्स इन स्ट्रेप्टोमाइसिस, ये फिगर आपको यहाँ पे ड्रॉ कर देना है।